Patholi स्थित वायु विहार रोड का निर्माण कई सालों से नहीं हुआ है। समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने रोड निर्माण न होने पर आगरा विकास प्राधिकरण के कार्यालय पर प्रदर्शन किया और वायु विहार स्थित रोड को जल्द बनवाने की मांग भी की।
वायु विहार सड़क का निर्माण करो, निर्माण करो, निर्माण करो। वायु विहार सड़क का निर्माण करो, निर्माण करो, निर्माण करो।
फतेहपुर स्थित Patholi एक गांव है, जहां से वायु विहार में होते हुए एक रोड निकली है। समाजवादी पार्टी कार्यकर्ताओं का कहना है कि वो रोड पिछले आठ सालों से नहीं बनी है। रोड में गड्ढा है या गड्ढे में रोड है, समझ ही नहीं आता है। गड्ढे इतने बड़े हैं कि रात में आए दिन हादसे हो रहे हैं, मगर आगरा विकास प्राधिकरण कोई कार्रवाई नहीं कर रहा है। अगर रोड जल्द नहीं बनती है तो समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता रोड जाम कर धरना प्रदर्शन करेंगे।
पिछले सात आठ वर्षों से वायु विहार Patholi रोड जो पूरी तरीके से टूटी पड़ी है, जिसमें बड़े बड़े गहरे गड्ढे हैं, लगातार लोग चोटिल होते हैं। और इस समस्या को लेकर हम बीसी मैडम से यहाँ मिले, उनको हमने इस समस्या को बताया। एक तरफ तो सरकार सात साल से डबल इंजन की सरकार चल रही है, वो ये वादे दावे करते थे कि हम आ, सड़कों को गड्ढा मुक्त बनाने का काम करेंगे। आगरा की सड़क गड्ढा युक्त सड़क है, जिसमें सड़क में गड्ढे नहीं, गड्ढों में सड़क बनी हुई है। लगातार लोग परेशान हैं। इन सब सारी समस्या को हमने बीसी मैडम को बताया है और उन्होंने हमसे कहा है कि हम इसका जल्दी कुछ ना कुछ समाधान कराने का प्रयास करेंगे। इसका समाधान नहीं होता है तो समाजवादी पार्टी इस सड़क को बनवाने के लिए लगातार आंदोलन करती रहेगी, चाहे हमें धरना देना पड़े, जब तक सड़क नहीं बन जाती हम इसके लिए लड़ाई लड़ते रहेंगे।
ये सड़क 2008 की बनी हुई सड़क है, तब से बनी नहीं है बिल्कुल। परसों भी महिला गिर गई, सर फट के, और वो भी सीरियस हालत में। आए दिन एक्सीडेंट होते रहते हैं। शासन प्रशासन के हर एक अधिकारी की नज़र में बहुत से सरकारी लोग निकलते भी उस रोड से होके, फिर भी इस समस्या का समाधान नहीं किया जा रहा है। और उधर भाड़ाई ककुआ की तरफ डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ एकड़ की जो एडीए ही बना रहे हैं, कोई दूसरा विभाग नहीं बना रहा है, एडीए ही पैसा दे रहा है, एडीए ही लगा रहे हैं, लेकिन इस सड़क के लिए कोई संज्ञान नहीं लिया जा रहा है।
लोहिया वाहिनी के प्रदेश उपाध्यक्ष पूर्व पार्षद राहुल चौधरी का कहना है कि वायु विहार रोड पिछले सात आठ वर्षों से टूटा पड़ा है, जिसमें बड़े बड़े गहरे गड्ढे हैं। आने जाने वाले लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। आए दिन कोई न कोई हादसा होता है, लोगों को चोट लग जाती है। लगातार इस सड़क के टूटे होने के कारण जान का खतरा भी बना रहता है। पूर्व में इस सौ फुटा रोड का निर्माण आगरा विकास प्राधिकरण द्वारा किया गया था। हमारी मांग है कि आगरा विकास प्राधिकरण इस रोड को जल्द बनवाए। SEA NEWS के लिए आदर्श शर्मा की रिपोर्ट।